हाँ तो भाई कैसे हो आप लोग, स्वागत है सभी छात्र छात्राओं का आज की इस वीडियो में। तो भाई आज की वीडियो हमारी किस टॉपिक के ऊपर है? आज की वीडियो होने वाली है भाई साहब हमारी Electro ड्रैगन के ऊपर।
मैं क्या करूँ फिर, जॉब छोड़ दूँ?
तो Electro ड्रैगन के बारे में भाई आज हम लोग जानने वाले हैं। देखो होता क्या है ना, Electro ड्रैगन आप लोगों को मिलता है टाउन हॉल ग्यारह पे, ग्यारह, बारह, तेरह और भाई चौदह तो चल ही रहा है। तो भाई ये टाउन हॉल हो गए जिनके ऊपर भाई आप लोग Electro ड्रैगन को भाई यूज कर सकते। और देखो भाई ऑलमोस्ट बंदे भाई टाउन हॉल 11 के ऊपर ही होते हैं अभी के टाइम पे। बहुत ही कम ऑडियंस ऐसी है जो कि भाई coc अभी चालू करती है। coc के अंदर देखो भाई ज्यादा ऑडियंस वो है जो coc को भाई बहुत ही पहले से खेल रही है, लगभग भाई दो या तीन साल पहले से खेल रही है, ठीक है। तो नई ऑडियंस अभी कम आती है coc में, पुरानी जाता है। तो पुरानी ऑडियंस है तो भाई टाउन हॉल ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह ये बहुत ही ज्यादा है। अभी देखो क्या करेंगे, हमारा पहला दिन जो होता ना वो चालू हुआ था और पहले दिन ही तुम्हारे भाई ने ऐसा लाठी चार्ज करा कि भाई साहब एक भी base ऐसा नहीं था जो भाई Electro ड्रैगन को रोक पाए। तो 320 करा हम लोगों ने पहले दिन। अभी देखो डे एंड पे मैं वो बना रहा हूँ, वीडियो बना रहा हूँ अभी, मतलब सुबह के साढ़े दस बज, साढ़े दस बज रहे हैं, ठीक है। अभी यहाँ पर देखो भाई मेरे को आठ अटैक और मिलेंगे। ये भाई अपनी रैंक है, ग्लोबल 306 की रैंक मारी पहले दिन हम लोगों ने। और भाई लोकल में आईडी कितने पे चल रही है, 25 नंबर, ठीक है, 25 नंबर पे भाई आईडी आ चुकी है। और अभी हम लोग देखो कुछ attacks देखते हैं और समझते हैं कि भाई कैसे इस आर्मी को यूज करना चाहिए। आप लोगों को ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह सभी के ऊपर यूज करना आएगा। ये वीडियो देखो बस एक बार। देखो भाई मैं सबसे पहले भाई आप लोगों को अपने attacks दिखाऊंगा, attacks देखोगे और उसी दौरान मैं आप लोगों को समझाऊंगा देखते देखते। तो भाई आपके भेजे में बात जो है भाई वो बैठेगी भी देख के समझने में, ठीक है। अब देखो भाई ये कौन सा base है, ये है रिंग base. रिंग base किसको कहते हैं, इसको कहते हैं, ठीक है। अभी होगा क्या, अटैक कैसे होगा ये आप लोगों को देख के समझना है, ओके। तो रिंग base आप लोगों को पता है भाई मार्केट में बहुत ज्यादा चल रहे थे अभी। और सीन कुछ ऐसा था Electro ड्रैगन से इनके ऊपर भाई ऐसा लाठी चार्ज करा गया है कि सुनने में आ रहा है कि भाई ऊपर से रिंग base जो है ना वो धीरे धीरे भाई हट रहे हैं। अब आ रहे कौन से base, कंपार्टमेंट टाइप के जो base होते थे पहले, जिनके ऊपर भाई हाइब्रिड बहुत ही आराम से थ्री स्टार निकाल लेती थी, तो वही सीन हो रहा है। तो अब हाइब्रिड के चलने के भी चांस बढ़ जाएंगे ऐसे। देखो भाई बेबी ड्रैगन मैंने यहाँ से डाला, बेबी ड्रैगन यहाँ से डालने का पर्पस क्या था, ये ए डिफेंस डाउन करना। और मैंने तीन बलून यूज़ कर दिए, कोई दिक्कत नहीं है, तीन बलून आप लोग फनल में यूज़ कर सकते हो। किंग क्वीन मैंने यहाँ से डाले, किंग क्वीन से मेरे को सिर्फ ओनली ये वाले लेयर जो होती है ना, ये सिर्फ ये लेनी थी, ठीक है। स्टार्टिंग की ये चीज़ मेरे को चाहिए थी ताकि मेरे Electro ड्रैगन्स अंदर आ जाएं कोर में। और भाई यहाँ पे मैंने सिलेमर यूज़ करा है, वो भी समझाऊंगा सिलेमर कब यूज़ करना चाहिए कब नहीं करना चाहिए, घबराओ मत, ठीक है। तो ये देख लो भाई वार्डन की एबिलिटी आ गई, रेज मार दी दो अर्ली, दो रेज स्टार्टिंग में यूज़ करनी है। अब देखो एक स्टेप मैं आप लोगों को बता देता हूँ, ये जो वार्डन एबिलिटी अर्ली वाला सीन है ना, ये आप लोग सिर्फ चौदह पे यूज़ करना, चौदह और तेरह पे।
बारह पे और ग्यारह पे वहाँ पे यूज़ मत करना, ठीक है, वहाँ पे कुछ बेनिफिट नहीं होगा आप लोगों को, क्योंकि वहाँ पर डिफेंसेस जो होते हैं ना वो अंदर रखे होते हैं ज़्यादातर ऑलमोस्ट हैवी वाले, तो उसमें वार्डन एबिलिटी बिल्कुल कोर में लानी पड़ती है आप लोगों को, जहाँ पे ज़्यादा डैमेज मिल रहा होता है। तो भाई अब अटैकिंग जो है ना थोड़ी स्पीड बढ़ा देते हैं, ताकि भाई आप लोगों के भेजे में बात जो है वो बैठे कि भाई Electro ड्रैगन से कैसे अटैक करे जाते हैं। तो आरसी मैंने होल्ड कर लिया लगभग, देखो भाई कोर में और स्टार्टिंग में इस base के अंदर था जो भी था, ठीक है, उसको उड़ा दिया तो समझो भाई base को उड़ा दिया, ऐसा कुछ सीन है। किंग एबिलिटी आ गई भाई, यहाँ से आरसी आ गई, दो फ्रीज है, दो की दो फ्रीज का भाई यहाँ पे स्वैग लगेगा। ओके याद है ये अटैक मेरे को, तो ये लग गया भाई स्वैग। अब चलते भाई अगले अटैक पे, क्या ही टाइम खराब करें। अब देखो भाई दूसरा base, दूसरा base है ये वाला, तो इसके ऊपर यार मैं क्या ही अटैक दिखाऊंगा, चिपका सा base है और है ही नहीं यार, कुछ है ही नहीं। ये बेचारा ये समझ लो कि गरीब टकरा गया मेरे को गलती से, ठीक है। अब चलते हैं भाई इसके ऊपर, सिर्फ एक वही base ऐसा था जो भाई हल्का था, ठीक है, बाकी सारे base देख लो भाई ठीक ठाक base मिले। ये मत सोचना कि भाई फर्जी फर्जी बेसों पर दिखा दिया कि स्कैटर नहीं है, इन्फर्नो नहीं है, मैक्स नहीं है, अटैक मैक्स base पे दिखाएंगे भाई, देख लो। ये वाला देखो भाई, ये base को कैसे थ्री स्टार करना है। ये पुराना base है भाई साहब, ये तेरह के ऊपर चलता था और तेरह के ऊपर Electro से भाई 3 स्टार बहुत ही हार्ड होता था इसको करना, और बहुत सारे बंदे तो भाई कर ही नहीं पाते थे इसे, ये समझ लो ऐसा कुछ सीन था। अब देखो तुम्हारे भाई ने कैसे मारा इस base को। स्टार्टिंग में दो रेज, वार्डन एबिलिटी अर्ली, और भाई बिलिम्प को पहुंचा गया टाउन हॉल पे। अब एक चीज समझ लो भाई, बोनस दे रहा हूं आप लोगों को। देखो यहाँ पे मैंने भाई बैटल बिलिम्प यूज करी और पिछला जो रिंग base था वहां पर मैंने स्लेमर यूज करा। अब सीन समझाता हूँ, सीन समझ लो क्या। जब टाउन हॉल के पास ऐसे करके वॉल रखी होती है ना, ये जो गैप होता है टाउन हॉल के पास, ये इसलिए होता है जो आर्मी है ना उसको टाउन हॉल से दूर रखा जाए। अगर बंदा ब्लिम्प यूज नहीं कर रहा है तो होता क्या है कि टाउन हॉल के ऊपर आर्मी आती नहीं है, और आ भी जाती है तो वहाँ पे ट्रैप्स होते हैं जो कि भाई आर्मी को मार देते हैं और टाउन हॉल जो है ना वो बचा रह जाता है। तो इसलिए भाई जब भी टाउन हॉल के पास गैप हो इतना, ये वॉल्स वगैरह रखी हो, समझ रहे हो, मतलब कवर करके रखा हो टाउन हॉल को, टाउन हॉल के पास कुछ भी ना हो, स्टोरेज वगैरह कुछ ना रखे और गैप हो, उस टाइम पे भाई आप लोग को ब्लिम्प टाउन हॉल पे पहुंचा देनी है, ठीक है। और भाई अगर गैप नहीं है, बिल्कुल भाई कोर में सारी भसूड़ी रखी हुई है, तो कोई दिक्कत नहीं है, आंख बंद करो और डालो स्लेमर अंधा। अब दिए देखो भाई यहाँ पर रेज मारी, सिंगल को निकाल लिया, ठीक है। अब देखो इसमें एक मेन पॉइंट और आता है, वो और बता देता हूँ भाई आप लोगों को। मेन पॉइंट क्या आता है, मेन पॉइंट आता है स्पेल, कि आप लोग स्पेल का कैसा यूज करते हो, ठीक है। अब देखो भाई मैं जहां तक Electro अटैक कर रहा हूं, मेरे को जो चीज़ें समझ आ रही हैं कि स्पेल कहाँ कहाँ पर डालनी चाहिए, वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। बाकी आप लोगों की मर्जी, आप लोगों की इच्छा, आप लोग चाहो तो आर्चर टावर को जमाना चाहे कैनन को जमाना, ठीक है भाई। तो अटैक चलाते हैं भाई सबसे पहले। अटैक ये लो भाई, ये ए, क्या कहते हैं इसको, पायलट मारे, पता नहीं क्या क्या नाम है, ठीक है, मारियो, मारियो नाम था इसका, मारा मारा है हमने इसे, ठीक है। ये रिंग बेस देखो भाई, रिंग बेस कैसे करते हैं दोबारा। और मैं क्या बता रहा था आप लोगों को, स्पेल का बता रहा था। स्पेल कहाँ पर डाली जाती है, देखो यार, जैसे कि मैंने बताया आप लोगों की मर्जी, आप लोगों की इच्छा, कैनन भी जमा सकते हो जमाने को, लेकिन बढ़िया पोजीशन में आप लोगों को बता देता हूँ स्पेल कहाँ डालनी चाहिए। स्पेल डालने का तरीका देखो होता क्या है ना, दो रेज स्पेल तो आर्मी के ऊपर स्टार्टिंग में आ जाती हैं, जो कि भाई आजकल बच्चे बच्चे को पता है कि भाई दो रेज स्पेल स्टार्टिंग में आ जाती है Electro ड्रैगन में, ठीक है। क्योंकि भाई देखो बच्चे बच्चे Electro ड्रैगन उड़ा रहे हैं अब सी coc के अंदर, आप लोग जानते ही हो यार। तो सीन कुछ ऐसा है जहां पर टाउन हॉल एक्टिवेट हो जाता है और आर्मी दूर होती है, वहां पर टाउन हॉल को जमाना चाहिए फ्रीज से। ये देख लो पहला टाउन हॉल के साथ में बाकी हैवी डिफेंस जो होता है उसको जमाना चाहिए। अब बताता हूँ स्कैटर, इन्फर्नो और ईगल। ईगल कभी कभार जमता है बाई चांस, ठीक है। ईगल तो, ईगल को तो लगा के मत चलो। तो स्कैटर शॉट, मल्टी इन्फर्नो और भाई ओपोनेंट के जो हीरोज होते हैं ना, क्वीन आरसी, ये बहुत ही ज़्यादा दिक्कत करते हैं भाई इलेक्ट्रोस को। तो जो आप लोग के Electro है ना, उनको भाई बचाना है इन हीरो हीरो से, ऐसा कुछ सीन है। और फ्रीज स्पेल और कहाँ यूज़ होती हैं, और यूज़ होती हैं जब आपका आरसी आता है ना, आरसी लास्ट में, आरसी को बचाने के लिए आप लोग स्पेल का यूज़ करते हो, ठीक है। और Electro ड्रैगन से चिपके हुए बेस भाई बहुत ही आराम से 3 स्टार हो जाते हैं, आप लोग जानते ही हो। और जो भाई फैले फैले बेस होते हैं उन पर थोड़ी सी दिक्कत आती है Electro ड्रैगन से, तो ऐसा कुछ सीन है। अब ये देखो भाई, इसको हम लोगों ने बहुत ही आराम से 3 स्टार कर दिया। अब Electro ड्रैगन में और क्या बचा आप लोगों को समझाने के लिए, ये देखो भाई चाइनीज़ वाला ये बंदा था। अब ये देखो चीज़ समझो, जो अभी मैंने पीछे आप लोगों को समझाई ना कि भाई अगर टाउन हॉल के पास गैप है, वॉल लगा रखी है और गैप है मतलब कि कोई चीज़ रखी नहीं है टाउन हॉल के पास, स्टोरेज वगैरह कुछ नहीं है, डिफेंस विफेंस कुछ नहीं है, मतलब कहने का मतलब ये Electro का, Electro का जाने का जो चांस है ना वहाँ पे वो है ही नहीं। तो ऐसे में होता क्या है ना, देखो भाई अटैक चालू करेंगे टाउन हॉल के राइट में लेफ्ट में ऐसे निकल जाते हैं भाई Electro ड्रैगन, क्योंकि भाई जब टाउन हॉल जो है ना वो उसकी रेंज में आएंगे ही नहीं, समझ रहे हो, मतलब टाउन हॉल जो Electro की रेंज में आएगा नहीं तो Electro पागल थोड़ी जो जाएंगे। तो ऐसा कुछ सीन होता है। ये देखो भाई, अब एक इंपॉर्टेंट चीज और बताता हूँ भाई आप लोगों को। अब कह रहे हो कि भाई बहुत ही भयानक भयानक सी चीजें बता के जा रहा है इस वीडियो में। मैंने कहा यार आज आप लोग को समझा देता हूँ, ठीक है। तो यार आप लोग को सिखाना भी चाहिए, ये थोड़ी है कि भाई मतलब सिखा नहीं रहे और बस कर ही आ रहे हैं, ठीक है। इसलिए भाई मैंने सोचा आज आप लोगों को सिखाते हैं प्रॉपर तरीके से। और भाई देखो अगर वीडियो पसंद आती है तो प्लीज एक लाइक आप लोगों का देना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और चैनल पर पहली बार हो ऐसी वीडियोस देखने के लिए तो भाई चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो आप लोग, अगर वीडियो पसंद आई है तो, वरना कोई दिक्कत नहीं। ये देखो भाई हीरोज डिप्लॉयमेंट कैसी करनी चाहिए, ये तो मैंने भाई आप लोगों को बताया नहीं। अब देखो ये भी तो भाई आर्मी का ही पार्ट है कि भाई अटैक का ही तो पार्ट है ये भी कि भाई आर हीरो कहाँ से डालने हैं, किंग क्वीन कहाँ से डालने हैं। ये थोड़ी कि भाई कहीं से भी डाल दो, जहाँ मन करे वहाँ से डाल दो, ऐसा नहीं होता। डालना कहाँ से, कहाँ से डाला जाता है, हीरो डालने की बात कर रहा हूँ भाई, ठीक है, कहाँ से डाला जाता है बताता हूँ। सीन ये है कि सबसे पहले भाई ये देखो, आपके माइंड में ये होना चाहिए कि ओपोनेंट की जो सीसी रखी है ना क्लैन कैसल, वो कैसे रखी है, ठीक है। और ऐसी पोजीशन में जब टाउन हॉल के पास ज़्यादा डैमेज ना हो ना, तो एक फ्रीज स्पेल से काम चला लिया करो, रेज बचा लिया करो, ठीक है, टाउन हॉल टेक डाउन हो जाता है। अब देखो हीरोज डालने से पहले भाई सबसे पहले आप लोगों को देखना है कि ओपोनेंट की जो सीसी है ना क्लैन कैसल, वो किधर रखी है, उसकी जो रेंज है ना, उसकी रेंज में हीरोज अगर आ रहे हैं और सीसी बाहर आ रही है, मतलब सीसी लियोर हो रही है, तो यार मैं आप लोगों को ये बोलूँगा कि क्लैन कैसल की साइड से मत डालना, क्योंकि देखो लावा होता है सीसी में, तीन आइस गोलम रखे होते हैं जो कि भाई साहब अटैक को फंसाने का पूरा पूरा काम कर देते। इसलिए हीरो डालने से पहले ये देखो कि ओपोनेंट के क्लैन कैसल की रेंज कितनी और किधर है। अगर आप वहां से हीरो डाल लो, क्या उसकी सीसी के ट्रुप्स बाहर आएंगे या फिर नहीं आएंगे? नहीं आएंगे तो डालो, और अगर लग रहा है आएंगे तो मत डालो भाई, ऐसा कुछ सीन, ठीक है। अब देखो एक तो क्लैन कैसल हम लोग देख लेते हैं कि भाई क्लैन कैसल से, क्लैन कैसल से दूर रखना है हीरोज को, ठीक है। अब तुम कह रहे हो भाई एजाज क्लैन कैसल से बचा लिया, और किससे बचाएं, और भी तो भाई बचाया जाएगा, ये थोड़ी कि एक ही चीज से बचा लिया हो गया काम। ये base मिला था, इससे पहले एक base हो रहा है यार, वो मैं देख रहा हूँ यार, वो base मेरे को मिल, मिल जाए ना, एक ये वाला base होगा शायद चाइनीज का, देख ना यार ये तो अभी दिखाया है, ठीक है, वही था। उससे अगला देखेंगे अब हम। और हीरो का बताता हूँ भाई, देखो उससे आगे हीरो कब आप लोगों को करने चाहिए, मतलब हीरो में और क्या ध्यान रखना चाहिए दूसरे नंबर पे। चलो ये अटैक देखते हैं, ये base मिला था, ये भी भाई शानदार सा base है, तो खतरनाक base है। और इसमें भाई एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज समझ आएगी आप लोगों को, और ऐसा भाई होता भी है बहुत बेसों में जो इसमें होगा, तो ये जरूर समझ लेना। सबसे पहले ये समझ लो, हीरो का समझा देता हूँ चलते चलते, ठीक है। देखो सीन ऐसा है छात्रों, सीन कुछ ऐसा है, जब हम लोग क्लैन कैसल देखते हैं कि भाई क्लैन कैसल की सीसी बाहर आ रही है तो हीरो नहीं डालते हैं, ये बात समझ में आ गई आप लोग का, भेजे में बैठ गई होगी, ठीक है। दूसरी चीज, हीरो डालते हैं ना जब, वहां पे एक चीज ये देखा करो कि ओपोनेंट का जो किंग है वो किधर है। अब मैं आप लोगों को एक लॉजिक समझाता हूँ। देखो भाई लॉजिक ये है, किंग यहाँ पर है, अभी मैं अपना किंग क्वीन यहाँ से डालता हूँ तो यार ये किंग कहीं ना कहीं यार देखो थोड़ा बहुत डैमेज तो देगा ही देगा, मेरे हीरो को देगा नहीं देगा, हीरो को डैमेज देगा, और मेरे हीरो की जो हेल्थ है ना वो फ्री फंड की यार मतलब खराब जाएगी थोड़ी बहुत। और भाई यही हीरो मैंने डाले यहाँ से, अब यहाँ पे डैमेज देने के लिए कोई भी हीरो नहीं है, तो मेरे जो हीरो हैं वो यहाँ से ज़्यादा वैल्यू निकाल के मेरे को देंगे, तो मेरे को वैल्यू तो ज़्यादा चाहिए भाई। coc में देखो एक चीज़ माइंड में याद रखना, वैल्यू ज़्यादा आनी चाहिए। अगर वैल्यू ज़्यादा आ रही है तो ये समझो कि आप भाई एडवांटेज में हो। अब देखो भाई, अगर मैं यहाँ से मान के चलो हीरो डालता तो हीरो को डैमेज देता। अब दूसरी चीज़ भाई, इसको भाई Electro आराम से मार देंगे, क्योंकि किंग जो है ना भाई, ये ग्राउंड में रहेगा। अब किंग जो है उड़ के थोड़ी मार देगा Electro को, Electro इसको जरूर मार देगा, ये Electro को नहीं मार पाएगा, ये तो पागल भी जानता है भाई, ठीक है। तो इसीलिए भाई इसको Electro से मारो, ये एक एडवांटेज लो आप लोग। तो भाई ये किंग को भी आप लोग को देखना है किधर है, किंग से भी दूर रखो। आज देखो मैं आप लोग को वो चीज़ें बता रहा हूँ जो कि भाई आप लोगों को बताते नहीं है बंदे, ठीक है। वो चीज़ें मैं बता के जा रहा हूँ ताकि भाई ये आर्मी जो है ना भाई आप लोग सीख जाओ कैसे भी करके। ये देखो यहाँ से देखो भाई किंग की एबिलिटी हम लोगों ने यूज़ कर दी और हीरो मैंने यहाँ से ऐसे डिप्लॉय करे। हीरो से ये प्लान था कि टाउन हॉल को टेक डाउन करना है। अभी मैं बोल रहा था ना पीछे कि एक चीज़ और समझाऊंगा, ऐसे बेसिस आप लोगों को बहुत मिलते हैं भाई जिनके अंदर वॉल्स जो है ना वो भाई ओपन होती है टाउन हॉल वाली, तो उसमें भाई ऐसे करके आप लोग किंग से टाउन हॉल को भी टेक डाउन कर सकते हो। और ये देखो भाई बाद में मैंने यहाँ से अपना कॉल आ गई यार एक, यहाँ से भाई मैंने लास्ट में जो है ना बिलिम का यूज कर दिया उसका स्लेमर का। तो इस तरीके से भाई देखो इस आर्मी को यूज करा जाता है। इसमें कोई भाई ऐसा कुछ नहीं है कि भाई पापड़ पेलने पड़ रहे हैं आप लोगों को, ऐसा कोई सीन नहीं है। इसमें टाइमिंग का खेल है, थोड़ी सी भाई टाइमिंग बना लो, टाइमिंग बनाने के बाद उसके बाद आप लोग को ऑटोमेटिकली आर्मी रिजल्ट दे देती है, ठीक है। मैंने ये आर्मी भाई टाउन हॉल बारह के ऊपर एक साल पूरी यूज़ करी है। तो एक साल में भाई जो जो मैंने इस आर्मी से सीखा, जो जो एक्सपीरियंस मैंने लिया, वो एक्सपीरियंस मैंने भाई पीछे भी वीडियोस में आप लोगों के साथ शेयर किया है। तो आज मैंने भाई प्रॉपर शेयर कर दिया आप लोगों को कैसे कैसे क्या होता है। कुछ चीज़ें जो कि भाई वीडियो में मैंने कवर नहीं करी है तो कमेंट में मत बोलना, वो चीज़ें भाई मैंने इसलिए नहीं बताई है, वो इंपॉर्टेंट नहीं है। ये चेन लाइटिंग वेन लाइटिंग भाई ये सब मैं आप लोगों को डीप में समझाने बैठूंगा तो आप लोगों के वैसे समझ में आएंगी भी नहीं ये चीज़ें, और इन्हें समझ के कुछ फ़ायदा भी नहीं है। क्योंकि जब बंदा अटैक मार रहा होता है ना लाइव, तो उस टाइम पे वो अटैक पे ध्यान लगाता है ना, तो उसको ऑटोमेटिकली ये चीज़ें खुद समझ आ जाती है, किसी को बताने की जरूरत नहीं कि भाई Electro कितनी चीज़ें तोड़ रहा है कितनी नहीं तोड़ रहा है, ठीक है। यही है एक चीज़ भाई देखो जाते आते बता देता हूँ, जाते आते ये बता रहा हूँ भाई देखो गाइज, अगर वीडियो पसंद आई है एक लाइक, और चैनल पर पहली बार हो तो एक सब्सक्राइब बहुत इंपॉर्टेंट है, कर देना भाई जाते आते। तो होप करते हैं भाई वीडियो आप लोगों को पसंद आ गई होगी। तो ऐसी अमेजिंग वीडियोस भाई और भी बनाऊंगा आप लोगों के लिए। तो मैं मिलता हूं आप लोगों को अगले वीडियो में, जब तक के लिए बाय।
कर वीडियो ना लाइक, तेरी वीडियो को लाइक भी नहीं करने का, शेयर भी नहीं करने का और ना तेरा चैनल सब्सक्राइब करने का। वीडियो ना लाइक भी नहीं करने का, शेयर भी नहीं करने का और ना चैनल ना सब्सक्राइब करने का। फिर मैं दिखाऊंगा तने वीडियो, आया कहीं से।